Hi friends, I am Kumarjeet, welcome back to my YouTube channel Z plus tech. Friends, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जैसे साउंड इंजीनियर का कोर्स, बहुत सारे लोग होते हैं जो रिकॉर्डिस्ट बनना चाहते हैं, साउंड इंजीनियर का कोर्स करना चाहते हैं, जो मार्केट में अगर आप जाते हैं तो आपसे चालीस हज़ार पचास हज़ार बहुत सारे पैसे ऐंठ लिया जाता है और सही ज्ञान नहीं दिया जाता है। तो ये मेरा रिकॉर्डिंग STUDIO है गोरेगांव वेस्ट मुंबई, जहाँ पे मेरा ये पूरा सेटअप है। आप पूरा पोस्ट प्रोडक्शन का काम होता है, लेकिन मेरा YouTube channel Z plus tech से है, जो काफ़ी समय से मैं चला रहा हूँ उसको। तो उस पर मैं आज एक वीडियो आज एक वीडियो बना रहा हूँ, बेसिक वीडियो Nuendo सॉफ्टवेयर के बारे में, जिसमें आप STUDIO में रिकॉर्डिंग कैसे होता है, गाना कैसे रिकॉर्ड होता है, बनता कैसे है, उसके बारे में रिकॉर्डिंग मिक्सिंग पूरी जानकारी देंगे। ये बहुत बड़ा टॉपिक है और बहुत दिन ज़्यादा लगने वाले हैं, एक दिन का संभव नहीं है ये काम करना। तो मैं बेसिक जानकारी इसमें दे रहा हूं। अगर आप लोगों का अच्छा से अच्छा प्यार मिला वीडियो को, तो मैं एक कंटिन्यू कोर्स टाइप का एक छोटे छोटे टॉपिक करके मैं बहुत सारे जितने भी साउंड इंजीनियर में जितने भी Nuendo में कोर्स होता है, जिससे आप रिकॉर्डिंग मिक्सिंग फुल आप सीख सकते हैं मेरे चैनल से। किसी भी प्रकार की दिक्कत हो तो कमेंट कर सकते हैं, मैं अपना एक नंबर जारी करूंगा जहां से आप कॉल करके, या कॉल मैं रिसीव नहीं कर पाया क्योंकि यहाँ पे बिजी रहता हूँ, तो आप मुझे व्हाट्सअप करके आप अपनी जो भी प्रॉब्लम है वो बता सकते हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें। अगर मुंबई में है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप मेरे STUDIO आएंगे और जब भी मैं टाइम बताऊंगा तो आके यहाँ पे आपको प्रैक्टिकली बता दूंगा। लेकिन आपको सीखना है यूट्यूब के वीडियोस से ही, वही वीडियोस देखिए और वहाँ से सीखिए। थोड़ी बहुत कुछ भी प्रॉब्लम है या डाउट है तो मैं बता सकता हूँ। चलिए मैं अभी स्क्रीन पे चलूँगा और स्क्रीन पर चल के वहाँ पे आपको Nuendo के पूरे जो सॉफ्टवेयर हैं, कैसे काम करता है, कैसे हम मिक्सिंग करते हैं, कैसे रिकॉर्डिंग करते हैं, वो सारी जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए स्क्रीन पे चलते हैं।
तो फ्रेंड्स, अभी हम लोग Nuendo अपने स्क्रीन पे जाएंगे और Nuendo ओपन करेंगे। Nuendo सॉफ्टवेयर पहले डाउनलोड करना होता है, वो अलग वीडियो में मैं बता चुका हूँ। तो ये Nuendo का जो Nuendo 4 है वो ओपन हो रहा है। मैं आप लोगों को एक चीज़ बता देना चाहता हूं कि ये वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे प्लगइन्स, बहुत सारे रिकॉर्डिंग मिक्सिंग कैसे किया जाता है वो सारी चीज़ें बताई गई है, तो थोड़ा लंबा वीडियो होगा। अगर आप सीखने के पर्पज़ से इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप बने रहें, आइंदा आप यहीं पे छोड़ सकते हैं, क्योंकि एक एक चीज़ें बताना लंबा वीडियो हुआ है।
तो Nuendo का ये जो सॉफ्टवेयर है वो ओपन हो रहा है, इसमें बहुत सारे प्लगइन्स हैं, तो थोड़ा सा टाइम लगता है, प्लगइन्स ज़्यादा होता है तो प्लगइन्स को खुलने में। देख सकते हैं कि आप ये पेज ओपन होता है, जब Nuendo आप ओपन करेंगे तो ये पेज ओपन होगा। उसमें आपको ऊपर में सारे दे रहा है कि file, edit, project, audio, MIDI, source, ये सब दे रहा है। उसमें आप जाएंगे, फाइल में जाना है, फाइल में जाएंगे तो आपको एक अपना जहाँ पे भी सेव करना है प्रोजेक्ट को, या तो डेस्कटॉप पे करें या किसी हार्ड डिस्क में करें, तो वो सेलेक्ट कर लेना है और एक नाम बना देना है। जैसा कि मैं टेस्ट फाइल बना रहा हूँ एक, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे आपको दो ट्रैक लेना होगा या तीन ट्रैक लेना होगा या चार ट्रैक लेना होगा, आपको अपने अनुसार कितना ट्रैक लेना है वो ट्रैक ले लीजिए। मोनो का ट्रैक लेना है, जैसा कि मैंने चार मोनो ट्रैक ले लिया है, सेलेक्ट किया मैंने। वहाँ से जाकर डिवाइस में है आपकी आवाज़ जो है वो सेटिंग करनी होती है, या F4 दबाएंगे तो ये वाला ओपन होगा पेज। वहाँ से आपको सेलेक्ट करना होता है कि ऑडियो साउंड कार्ड जो है वो कनेक्ट कर है कि नहीं है, तो उसके बारे में मैं बताऊंगा आगे कि कैसे करेंगे। अगर मोनो है तो मोनो सेलेक्ट करना है, जैसा कि मेरा स्टूडियो है तो मोनो जो मैं यहाँ पे हूँ तो मेरा ये वाला माइक जो है दो नंबर माइक है और जो सिंगर गाएगा वो एक नंबर माइक है, तो वही सेलेक्ट करना है, वो ये वन और टू। इसमें चार मैंने लिया है कि एक डेमो हो जाएगा जिसमें आ, मैं बोलूँगा तो सुनाई देगा सिंगर को, एक रिकॉर्डिंग वोकल जो फाइनल होगा, एक में रिकॉर्डिंग होगा और एक में 80 फाइल होगा, जो भी एक्स्ट्रा फाइल होगा उसको हम नीचे रखेंगे, इसलिए चार मैंने ट्रैक सेलेक्ट किया है। उसके अलावा हम लोग इसमें देख सकते हैं कि इसको डिजेबल कर सकते हैं, जो 80 का फाइल है डिजेबल करेंगे ताकि उसमें आ, कोई भी गाना अगर बजे तो वो आ, ना बज पाए, 80 वाला फाइल ना बजे, इसलिए उसको डिजेबल कर लीजिए। यहाँ से आप जाएंगे, यहाँ देखेंगे कि ये रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दे रहा है, रेड आप कलर का जो दे रहा है वो रिकॉर्डिंग राउंड में है, उसको ओपन करके रखना है, ऑन करके रखना है। और वहाँ से जो साउंड का जो दिया रहा है स्पीकर टाइप का, उसको भी ऑन करिए। जब राउंड वाले को क्लिक करेंगे या अपने कीबोर्ड में स्पेस स्पेस जो आता है स्पेस को दबाएंगे तो वहाँ से रिकॉर्डिंग चालू होगा और वहीं से वहीं से ऑन होगा, वहीं से स्पेस बार से ऑफ होगा। नहीं तो आप माउस से वहाँ से रोक सकते हैं और वहाँ से कर सकते हैं, स्पेस बार से भी कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन हैं आपके पास, कीबोर्ड से करना चाहें या डायरेक्ट मैनुअली करना चाहें तो कर सकते हैं।
और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे अगर आपको डिलीट करना है, कोई लेफ़्ट का फाइल डिलीट करना है या सिलेक्ट करके फाइल डिलीट करना है, कोई सांस आ गया है, जैसे गाना रिकॉर्ड कर रहे हैं सांस आ गया है तो उसको डिलीट करना है तो वहाँ से डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पे कर्सर दे रहे हैं कि वो कैंची का दे रहा है, वहाँ से उससे भी आप काट सकते हैं और काट के वहाँ से डिलीट कर सकते हैं आप डिलीट बटन से। उसके बगल में दे रहा है पेस्ट करना है तो पेस्ट कर सकते हैं। उसके बगल में दे रहा है कि आपको जूम करना है तो जूम कर सकते हैं, इरेज का है, या देख सकते हैं कि उसमें आप साइलेंस कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं क्रॉस वाले से। तो ये सब फीचर जो दे रहा है ऊपर में डिटेल्स में दे रहा है और वहाँ से आप कर सकते हैं। आप यहाँ से आके अपना सेलेक्ट कर सकते हैं वन सिक्सटीन, वन एट, वन जिसमें भी आपको करना है। यहाँ बार बीट दे रहा है, बार बीट सेलेक्ट कर सकते हैं। और यहाँ से आप देख सकते हैं कि ये वाला जो बटन अगर ऑन करेंगे तो लास्ट में आप जब जाएंगे तो वो अंदर की तरफ चला जा रहा है, लेकिन उसको ऑन करके रखेंगे तो अपने आप वो लेफ्ट साइड में घसक के जाएगा, देख सकते हैं आप। और ये बटन है बार बीट सेलेक्ट करने के लिए। बार बीट पे अगर इसको क्लिक करके रखेंगे तो बीट टू बीट ही वो सेलेक्ट होगा। अगर किधर भी आपको ले जाना है लेफ्ट राइट तो बीट पे ही सेलेक्ट होगा, उसको अगर क्लिक करके ऑन रखेंगे तो। और ऑफ करेंगे तो जहां भी आपको करना है आपको अपने अनुसार से कर सकते हैं, अगर उसको ऑफ कर देंगे तो। जो इम्पोर्टेंस है, जिसकी ज़रूरत है, वो सब मैं चीज़ें बता रहा हूँ, तो आप ध्यान दीजिए। अगर किसी भी प्रकार की दिक्कत है तो आप कमेंट करिएगा, मैं आपको ज़रूर आपको हेल्प करूँगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये नीचे आप आएंगे तो F2 अपने कीबोर्ड में दबाएंगे तो नीचे टेम्पो सेट करने के लिए आता है, आप टेम्पो सेट कर सकते हैं, वहाँ से क्लिक कर सकते हैं। तो टेम्पो जो भी सेट करना हो क्लिक करिए, वहाँ से टेम्पो आपको 110, 120, 130 जो भी गाने का टेम्पो होगा वहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर F2 दबाएंगे तो वो आ, आ, ये हो जाएगा, हेड हाइड हो जाएगा और F2 से फिर वापस आ जाएगा, जो नीचे मैं दिखा रहा हूँ टेम्पो सेट करने वाला। ये Nuendo और क्यूबेस में सेम फीचर होता है, तो Nuendo और क्यूबेस में आप कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि आ, ये आपका मिक्सिंग अगर करना है तो वहाँ से डिवाइस में जाके डायरेक्ट मिक्सिंग का ओपन हो जाएगा, या आप F3 दबाएंगे तो भी मिक्सिंग के लिए ऑप्शन आ जाएगा।
यहाँ पे आप डिवाइस का मैंने जो बता रहा हूँ कि डिवाइस जो सिलेक्ट करना है आपको, उसमें भी डिवाइस में जाएंगे वहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हैं और मैन्युअली और आप कीबोर्ड से भी कर सकते हैं। अभी मैं आपको एक ट्रैक लेता हूँ, ट्रैक लेकर यहाँ पे आपको एक music सुनाता हूँ। Music लेकर उसके ऊपर हम एक वॉइस सैंपल डालेंगे और उसमें प्लगइन्स लगाकर आपको दिखाएंगे मिक्सिंग करके कि आवाज़ कितना चेंज होता है। तो हम लोग यहाँ चलते हैं, फाइल में गए हैं, फाइल में जाके जहाँ भी आपका music बना हुआ है एक कोई भी ट्रैक ले लीजिए, सेलेक्ट कर लीजिए। जहाँ मैं देख सकते हैं कि ये music मैं एक सेलेक्ट कर ले रहा हूँ, जो पहले से ट्रैक बना है वो music मैं कोई भी एक ले ले रहा हूँ ताकि आपको मैं दिखा पाऊँ कि music कैसे सेलेक्ट करना है। तो फाइल में जाना है, फाइल में इंपोर्ट का ऑप्शन है, इंपोर्ट से अपने फाइल में जाना है जहाँ पे भी रखे हैं और वहाँ से ऑन कर देना है। सिलेक्ट करेंगे तो इस पे आ जाएगा इंपोर्ट में, एक्सपोर्ट में नहीं जाना है। फाइल में जाके फाइल में नीचे जाएंगे तो इंपोर्ट का ऑप्शन आता है, वहाँ से इंपोर्ट करिए या डायरेक्ट ड्रैग, ड्रैग करके इस पे छोड़ देंगे तो भी हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये music आ गया है। तो ये music मैं आपको सुना दूंगा कि music कैसा है और किस तरह से क्या बज रहा है। तो music आप सुनाता हूँ मैं, सुन लीजिए। तो ये आप देख सकते हैं कि ये music जो है ये बज रहा है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी जाके मैं क्या करता हूँ, वहाँ से एक वॉइस सैंपल ले लेता हूँ। तो ये देख सकते हैं वॉइस मैंने ले लिया है जो सिंगर गाए हुए हैं। एक दिन मैं पूरे लाइव में कैसे रिकॉर्ड करते हैं वो भी मैं दिखा दूंगा। तो आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ से देख सकते हैं कि आपको आवाज़ भी मैं सुना दे रहा हूँ। आप देखिए आवाज़,
सैया काले जे मरल हमार दर्द करे, सैया काले जे मरल हमार दर्द करे।
आप देख सकते हैं कि इसमें मैं प्लगइन्स जो है बहुत ज़्यादा प्लगइन्स नहीं लगाया हूँ और एक एक करके मैं देख सकते हैं कि प्लगइन्स लगा रहा हूँ। जब प्लगइन्स मैं नहीं लगाया था तो आपको कैसा सुनाई दे रहा था और प्लगइन्स लगाने के बाद कैसा सुनाई दे रहा है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं कि ये
सैया काले जे मरल हमार दर्द करे, सैया काले जे मरल
ये विदाउट प्लगइन्स है और आप देख सकते हैं कि जब मैं प्लगइन्स लगा रहा हूं तो वो कैसा सुनाई दे रहा है वो आप देख सकते हैं।
सैया काले जे मरल हमार दर्द करे, सैया काले जे मरल हमार दर्द करे।
तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि मैं प्लगइन्स जो है बहुत ज़्यादा प्लगइन्स नहीं यूज किया हूं, दो तीन प्लगइन्स ही यूज किया हूं, फिर भी आप सुन सकते हैं।
सैया काले जे मरल हमार दर्द करे, सैया काले जे मरल हमार।
तो देखिए आप यहाँ पे मैं ज़्यादा प्लगइन्स यूज नहीं किया हूँ, तीन प्लगइन्स यूज किया हूँ, लेकिन इसकी आवाज़ जो है वो बहुत आप देख सकते हैं चेंज हो गई है। तो ये, ये डिफरेंस आप समझ सकते हैं और सीख सकते हैं कि कैसे यूज करना है। इसकी मिक्सिंग की अगर आपको चाहिए तो मिक्सिंग का अलग मैं दिखा सकता हूँ। यहाँ से
सैया काले जे मरल हमार दर्द करे, सैया काले जे मरल हमार दर्द करे। संगवन
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो आ, मैंने इसका music का कम किया और ज़्यादा किया, तो एफ थ्री मैं अभी दबा रहा हूँ, इसकी मिक्सिंग मैं दिखा दे रहा हूँ। शॉर्टकट में मैं बता रहा हूँ, ये सारी चीज़ें बहुत डिटेल्स में नहीं है। और यहाँ से मिक्सिंग अगर आपको करना है या आपको सिलेक्ट करना है तो यहाँ से कर सकते हैं। और ये जो आप देख रहे हैं जो मिक्सिंग का एफ थ्री आप दबाएंगे तो मिक्सिंग के लिए आएगा। मिक्सिंग का आप सॉफ्टवेयर कोई भी आ, मिक्सिंग के लिए आप जब सॉरी मिक्सिंग बोल रहा हूँ, मास्टरिंग जब आप कर रहे हैं तो वहाँ से कर सकते हैं। मैं ऑटो टून दिखा रहा हूँ कि जैसे मैंने ये देखिए ऑटो टून मैं लगा रहा हूँ, एक ऑटो टून लगा कर आपको दिखा दे रहा हूँ। अंतरा का है, एंट्रेस ऑटो टून है वो आ, मेरे में है और ये मैं ऑटो टून लगा रहा हूँ। इसमें काफ़ी सारी मिक्सिंग के लिए है, जो चार पांच प्लगइन्स ही आप यूज़ करेंगे तो भी आपका बहुत अच्छा मिक्सिंग हो जाएगा। बहुत आज music आने ले प्लगइन।
सैया काले जे मरल हमार दर्द करे, सैया काले जे मरल हमार दर्द करे।
आप देख सकते हैं कि मैं अगर ऑटो टून गड़बड़ हो रहा है तो वो ऑटो टून वो ले रहा है, ऑटो टून पे आवाज़ चेंज हो जा रही है, लेकिन अगर सही ऑटो टून लगेगा तो सही बजेगा। आप देख सकते हैं।
सैया काले जे मरल हमार दर्द करे। सैया काले जे मरल हमार दर्द करे।
यहाँ से आप मास्टरिंग कर सकते हैं, ऊपर नीचे कर सकते हैं। नीचे आप देख सकते हैं कि रेड कलर जो आ रहा है, रेड नहीं होना चाहिए, नहीं तो आवाज़ फटेगा। तो वहाँ से आप जाके अपने हिसाब से मिक्सिंग जो है, मास्टरिंग जो है वो मास्टरिंग करनी है। आवाज़ का लेवल, म्यूजिक का लेवल जो फटे ना, नीचे रेड नहीं होना चाहिए और ऊपर से जाके ऊपर नीचे करके आपको वहाँ पे अपने हिसाब से, गाने के हिसाब से आप देख सकते हैं मिक्सिंग करके। और वहाँ से जाके एक्सपोर्ट मार सकते हैं। जब फाइनल आपका हो जाए तो वहाँ से आप एक्सपोर्ट मार दीजिए। एक्सपोर्ट मारने के बाद सुनिए, अगर आपको कुछ लगता है तो फिर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जैसे ऊपर मैं बढ़ा रहा हूँ तो नीचे रेड आ रहा है, तो रेड यानी फट रहा है वो। और जब आप बड़े स्पीकर पे आप सुनेंगे तो आवाज़ फटेगी, तो रेड नहीं होना चाहिए उसको। और यहाँ से आपको प्रोजेक्ट सेव कर लेना है। अगर प्रोजेक्ट सेव करना है, यहाँ से एक फ़ाइल, आप जो भी फ़ाइल सेव करेंगे तो आपको आ, नाम लिख देना है और नाम लिख के सेव कर देना है। तो आप इस तरह से आप प्रोजेक्ट जो भी है आपका सेव कर सकते हैं। और आप जाके अपने फाइल में देख सकते हैं कि वो प्रोजेक्ट सेव हुआ है या नहीं हुआ है। तो ये देख सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट सेव हो गया है और ओपन करके मैं दिखा रहा हूँ कि सेम वही प्रोजेक्ट वहाँ पे आ गया है। तो अभी मैं इसको कट कर दे रहा हूँ और आपको मैं बता रहा हूँ कि अगर अगर आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत हो रही है किसी से भी चीज़ से रिकॉर्डिंग मिक्सिंग में, तो आप श्योर आप पूछ सकते हैं। जितना कोशिश है कि आपको मैं बता पाऊँ। एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। ओके बाय, टेक केयर, जय हिंद। अपना ख्याल रखिए और कमेंट करना ना भूलिए किसी भी प्रकार का आप किसी भी प्रकार की आपको दिक्कत है तो। ओके बाय, जय हिंद।